आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे साइनोसाइटिस के प्रॉब्लम के बारे में। जिन लोगों को साइनस की समस्या होती है, प्रॉब्लम होती है, वो लोग को काफ़ी प्रॉब्लम होती, काफ़ी परेशानी होती, काफ़ी दिक्कत होती। इस वीडियो के माध्यम से हम साइनोसाइटिस के ट्रीटमेंट के बारे में पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। जी हाँ दोस्तों, साइनस मुझे भी थी और मैंने भी इस होम्योपैथिक मेडिसिन का उपयोग किया और मेरा साइनस ठीक हो गया। हंड्रेड परसेंट मैं रिव्यू दे रहा हूँ आपको, बिल्कुल जेन्युइन तरीके से मैं बताऊंगा। पहले समझ लेते हैं साइनोसाइटिस होता क्या, ठीक है दोस्तों। जो आ, साइनस हमारे क्या होते हैं, हमारे आ, फेस पे साइनस होते हैं, ठीक है। कितने साइनस होते हैं? ये है फ्रंटल साइनस होता है, ठीक है। यहाँ पर एथमॉइड साइनस होता है, यहाँ पर मैक्सिलरी साइनस होती है, ठीक है। पेयर होते हैं, ठीक है, ये होते हैं। अब दोस्तों जो साइनस होते हैं, हमारे साइनस में क्या होता है, एयर होते हैं, मतलब ऑक्सीजन होते हैं, ठीक है। वहीं पर म्यूकस भी होते हैं जो कि हमारे फेस से जुड़े होते हैं, नेज़ल कैविटी से जुड़े होते हैं, जो क्रेनियल बोन होते हैं उनसे जुड़े होते हैं। ये साइनस जो प्रेजेंट होते हैं हमारे ऊपर, हमारे फेस में, इनका क्या काम होता है, जो एयर होते हैं या जो ऑक्सीजन होते हैं, ऑक्सीजन का प्रवाह करते हैं, ठीक है। इनमें एयर फिल होते हैं, ऑक्सीजन होते हैं और म्यूकस होते हैं। म्यूकस बहुत आ, मतलब म्यूकस सिक्रीट होते हैं यहाँ से एपिथेलियल सेल से, ठीक है। तो जो आ, क्या होता है, कभी-कभी जो आ, ये क्या होता है, हमारे अंदर जैसे बैक्टीरिया या वायरस या फंगस अगर इंसर्ट कर जाते हैं तो ये जो म्यूकस होता है इनको चिपका लेता है और बाहर कर देता है, नेज़ल के थ्रू, यानी कि नाक के थ्रू बाहर कर देता है, ठीक है। और जो एयर ऑक्सीजन होते हैं, हमारे जो बोन होते हैं, सल्कस होते हैं, उनको ह्यूमिडिफायर करने में मदद करता है। अब ये जो साइनस होते हैं, साइनस में क्या होती है, कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। प्रॉब्लम जब हो जाती है साइनस में तो क्या होता है, जैसे बैक्टीरिया की वजह से इंटर कर देता है बैक्टीरिया या फंगस या वायरस की वजह से, तो यही साइनस क्या हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, सूजन हो जाता है, जिसको साइनोसाइटिस बोलते हैं, ठीक है। ये कंडीशन होता है साइनोसाइटिस। अब साइनोसाइटिस में जब कंडीशन हो जाता है तो उसमें क्या होता है, स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है। साइनस में स्वेलिंग हो जाती है, सूजन हो जाती है, ठीक है, जो कि जिसमें क्या होता है, एयर फिल होते हैं, ठीक है, एयर फिल होते हैं, ऑक्सीजन फिल होते हैं, तो उनको साइनोसाइटिस बोलते हैं। इसको रिनोसाइनिटिस भी बोलते हैं, ठीक है। अब बात करें इसके साइनोसाइटिस कितने टाइप के होते हैं। साइनोसाइटिस एक्यूट साइनोसाइटिस होता है, ठीक है दोस्तों, जो कि एक्यूट साइनोसाइटिस जो होता है फोर वीक या उससे कम होता है, ठीक है, ये एक्यूट होता है, ठीक है। सब एक्यूट साइनोसाइटिस होता है जो आपको एक से तीन महीने पुराना होता है, उसको सब एक्यूट साइनस साइनोसाइटिस बोलते हैं, ठीक है। क्रोनिक साइनोसाइटिस जिनको होता है वो लॉन्गर तीन महीने से ज़्यादा पुराना होता है, ठीक है, तो उसको क्रोनिक बोलते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं साइनोसाइटिस के सिम्टम क्या होते हैं। तो जो साइनोसाइटिस होता है उसके सिम्टम जो होते हैं, आपको सर में दर्द होने लगता है, ठीक है, सर में दर्द होता है, आपके फेशियल पेन होने लगता है, यानी कि आपका जो माउथ होता है, फेस होता है, उनमें पेन होने लगता है, आपको काफ़ी आपका नाक बहने लगता है। हफ्ते में अगर दो दिन ठीक रहेंगे तो तीसरे दिन फिर यही प्रॉब्लम हो जाती है, छींक आती है, नाक बहता है, ठीक है। और आपका जो नेज़ल होता है वो कभी जकड़न भी रहती है, भरा भरा सा फील होता है। आपको क्या होता है, बॉडी में पेन होने लगता है, ठीक है, गले में दर्द होने लगता है और आपके इसमें बैड स्मेल आते हैं। वहीं पर आपको क्या होता है, लॉस ऑफ स्मेल भी चली जाती है, यानी कि आपको कुछ सूंघने की क्षमता जो होती है आपकी वो भी चली जाती है। आपको फीवर भी होता है, बॉडी में काफ़ी पेन होने लगता है, ठीक है। वहीं पर ये इसके सिम्टम होते हैं दोस्तों, ठीक है। अब इसकी treatment के बारे में हम बात करें क्या देनी चाहिए, तो ये दोस्तों मैं लेके आया हूँ होम्योपैथिक मेडिसिन जो treatment में इसको देते हैं, जैसे कि I A R seventy drop जो है ये देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, ठीक है। ये मेरे पास है, मैंने इसका यूज किया है। अगर आप कहेंगे तो मैं इसके बारे में कमेंट में करेंगे तो मैं बता दूंगा और भी चीज़ें कहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। इसका दोस्तों उपयोग कैसे करना है, आपको दिन में तीन बार लेना है, ठीक है, सुबह दोपहर शाम तीन बार लेना है, पंद्रह पंद्रह बूंद लेना है, ठीक है, पंद्रह पंद्रह बूंद लेना है, क्या आधे कप पानी में पंद्रह पंद्रह बूंद लेना है इसका उपयोग, ठीक है। Then उसके बाद दोस्तों ये टेबलेट होती है, ठीक है, ये टेबलेट होती है जो कि संगुनैरियम के नाम से आती है, ठीक है। इस टेबलेट को दोस्तों एक एक टेबलेट लेना है दिन में, एक एक टेबलेट, ठीक है, दिन में इसको भी तीन बार लेना है, ठीक है, पानी के साथ लेना है, ठीक है, एक एक टेबलेट, ठीक है दोस्तों। इस तरह से दिन में तीन बार इसका उपयोग करना है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हमने बात की साइनोसाइटिस के treatment के बारे में। तो वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो अच्छी लगी तो अपने चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करें दोस्तों में, ताकि सभी को ये जानकारी मिल सके। Thank you so much.